Hello and good morning everyone. Last video में हमने डिस्कस किया था the role of IT in the health sector, how IT help us to diagnosis में कैसे हेल्प करता है हमें, कैसे वो हेल्प करता है क्योर करने में, क्या IT impacts हैं, कौन कौन सी मशीनें यूज़ होती हैं, इनके बारे में हमने डिस्कस किया था। आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं the impact of IT in the government और public sector, IT in agriculture, IT in transportation और IT in publishing में कैसे हेल्प करता है। तो चलिए सबसे पहले बात करें the role of IT in government और पब्लिक सेक्टर। देखिए, जैसे जैसे टेक्नोलॉजी एडवांस होती चली गई और गवर्नमेंट सेक्टर में इनका इम्प्लीमेंटेशन होता चला गया, क्योंकि गवर्नमेंट सेक्टर में सबसे ज़्यादा large scale of computation use किया जाता है। आज के टाइम में हमारा डे टू डे टास्क है, जैसे हमें पैन कार्ड बनवाना है, आधार कार्ड बनवाना है, वोटर आईडी, वोटर लिस्ट में अपना नाम ऐड कराना है, रिमूव कराना है, राशन कार्ड में एड्रेस चेंज कराना है, ये से छोटे छोटे काम हैं जिनके लिए हमें ऑफिसों के चक्कर लगाने पड़ते थे। लेकिन जब से ये प्लेटफॉर्म डिजिटल हो चुका है, आज ये सारे काम आप घर बैठे ही अपने स्मार्टफोन या अपने लैपटॉप से कर सकते हैं। आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। जितनी भी गवर्नमेंट की पॉपुलर सर्विसेज हैं वो सभी कुछ ऑनलाइन पोर्टल्स पे अवेलेबल हैं। अब ई गवर्नेंस को भी ऑनलाइन कर दिया गया है, जैसे कि आपको अपना चेक करना हो कि आपके पास लैंड कितना है, तो ये सारा सबसे बड़ा जो है ये हम कह सकते हैं कि गवर्नमेंट का पोर्टल है भूलेख। भूलेख आप सर्च कर सकते हैं गूगल सर्च बार में जाके, और वहाँ से आप देख सकते हैं कि आप अपने, आपके पास कितनी लैंड है फ़िलहाल, वो वहाँ पे रिकॉर्ड है, और ये सबसे लार्जर डेटाबेस है इंडिया के पास फ़िलहाल। इसके बाद यू आई डी I का आधार डेट, आधार का जो डेटा है वो सबसे बड़ा डेटाबेस है गवर्नमेंट के पास। तो इस तरीके से डिजिटलाइजेशन से क्या हो गया, रिकॉर्ड्स रखना बहुत आसान हो गया। और दूसरा, सर्विसेज की बात करें तो इन रिकॉर्ड्स में से किसी डेटा को ढूंढना बहुत आसान हो गया, चाहे वो गवर्नमेंट के लिए हो चाहे यूज़र के लिए हो। आप यहाँ रिकॉर्ड में चेंजेस भी कर सकते हैं, मैनिपुलेशन कर सकते हैं। रिकॉर्ड्स का कंप्यूटराइजेशन हो चुका है, जिसका मेन पर्पस क्या है, जो फोकस है कि वो डेवलप किया जा सके इंफॉर्मेशन सिस्टम को। यानी जब गवर्नमेंट को इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत हो तो गवर्नमेंट उस रिकॉर्ड को, इस डेटाबेस को एक्सेस कर सके, वहीं यूज़र को अगर रिक्वायरमेंट है तो वो अपने डेटाबेस में से अपना डेटा आसानी से ढूंढ के चेंज कर सकती है, देख सकते हैं। टैक्सेस को ऑनलाइन कर दिया गया। अब आपको फिलिंग टैक्स करना हो या आपको चाहे इनकम टैक्स फिल करना हो, सेल टैक्स फिल करना हो, वैट फिल करना हो, जीएसटी फिल फाइल करनी हो, ये सभी कुछ काम अपने ऑफिस या अपनी शॉप से बैठे बैठे आप कर सकते हैं। आपको कहीं ऑफिस पे जाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये कुछ आसान हो गया। अब यहाँ पे हम बात करें, खुद ही आप अपने आप को वोटर लिस्ट में जो है एनरोल कर सकते हैं। आपको कहीं ऑफिस में जाके फॉर्म भरने की ज़रूरत नहीं है। आपको पासपोर्ट के लिए अप्लाई करना, ये आप ऐसा कर सकते हैं। आपको लोन चाहिए वो भी आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। यानी गवर्नमेंट की मैक्सिमम सर्विसेज जो हैं आजकल ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे अवेलेबल हैं। जितनी लेटेस्ट स्कीम आती हैं वो आपको ऑनलाइन मिल जाती है देखने को। तो इसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट हुआ है इंडिया के ऊपर जब बात करें IT की वजह से सिर्फ। दूसरा हम बात करें IT in agriculture. देखिए, टेक्नोलॉजी ने पूरी तरह से एग्रीकल्चर को भी चेंज कर दिया है।
सिर्फ IT की हेल्प से हमें ये पता चल चुका है कि हमें किस सॉइल जो टेस्टिंग की वजह से, कंप्यूटराइज मशीन की वजह से हम सॉइल टेस्ट करते हैं और यहाँ से हमें ये पता चल जाता है कि किस तरह की सॉइल में हम किस तरह का क्रॉप यहाँ पे कल्टीवेट कर सकते हैं, किस तरह का एग्रीगेशन सिस्टम होना चाहिए या पेस्ट कंट्रोलिंग कैसे करनी है, ये सारे फैक्टर, उनको कैसे स्टोरिंग करनी है। क्योंकि Agriculture इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा जो डिपेंड करता है वो प्रोडक्टिविटी डिपेंड करता है। जितना ज़्यादा प्रोडक्शन होगा उतना ही ज़्यादा जो है फार्मर का बेनिफिट होगा। तो यहाँ पे प्रोडक्शन को पूरी तरीके से इम्पैक्ट किया गया है, IT ने पूरी तरीके से प्रोडक्शन को जो है बढ़ा दिया है, हम कह सकते हैं कि स्मार्ट तरीकों से। चलिए अब नेक्स्ट हम बात करें IT in transportation. देखिए ट्रांसपोर्टेशन का जो एरिया है ना वो सिर्फ टेक्नोलॉजी की वजह से जो है हम कह सकते हैं कि ग्रूम हुआ है, क्योंकि यहाँ पे जितना फास्ट इन्फॉर्मेशन पहुँचेगी उतनी तेज़ी से आप ट्रांसपोर्टेशन कर सकते हैं। टेक्नोलॉजी ने क्या किया, ट्रैवल इंडस्ट्री को पूरी तरह से चेंज किया है। आपको कहीं जाना हो, कहीं चाहे वो आपको रेलवे की टिकट चाहिए, आपको आपको ट्रैवल करना हो, बस की टिकट चाहिए, आपको फ़्लाइट की टिकट चाहिए, तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो, बहुत आसानी से जो है आप बैठे तो टिकट बुक कर सकते हो। दूसरा काम, आपके पास अगर आप खुद का व्हीकल है और आप जा रहे हो तो यहाँ से आप गूगल मैप आपको हेल्प करता है। और अगर सिटीज़ के अंदर आपको जाना है तो यहाँ पे आपके पास स्ट्रीट व्यू भी अवेलेबल है। आप दिल्ली जैसे बड़े शहर में अगर आप जाते हो, दिल्ली मुंबई जैसे, तो ये काफ़ी क्राउडेड एरिया है, तो यहाँ पे आपके पास गूगल मैप के अलावा स्ट्रीट व्यू भी अवेलेबल है। यानी आप अपने आप को स्ट्रीट में चेक कर सकते हो कि आपकी लोकेशन कहाँ है, गलियों के डायरेक्शन किधर है। आप किसी अपने फेवरेट प्लेस पे यानी डेस्टिनेशन में बड़ी आसानी से पहुँच सकते हैं स्ट्रीट व्यू में स्विच करके। आपको टैक्सी सर्विसेज चाहिए तो आपके पास किसी आपकी फेवरेट प्लेस से ही ओला या उबर आपको पिक एंड ड्रॉप की फैसिलिटी मिल जाएगी। आपको खाना चाहिए तो वहीं पे आपको जो है स्विगी जोमेटो जैसी सर्विसेज हैं आपको। तो ये सारी कुछ फैसिलिटी जो है with the help of IT हमारे पास अवेलेबल है। चलिए IT in publishing की बात करें तो देखिए थर्टी परसेंट बुक्स आज के टाइम में जो है वो डिजिटल बुक में है। आज जो पब्लिशिंग होती है बुक की, उसका हम ऑनलाइन सेल की बात करें तो लगभग सेवेंटी परसेंट सिक्सटी परसेंट सेल जो है वो ऑनलाइन डिजिटल फॉर्म में होती है। हार्ड कॉपी की सेलिंग भी कम हो गई है और यहाँ पे हम कह सकते हैं कॉस्ट भी काफ़ी बचा है और रीच काफ़ी लोगों तक पहुँची है। आज कोई न्यूज़पेपर या कोई आर्टिकल पब्लिश होता है, आपको इन्फॉर्मेशन पब्लिश करते हैं किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, तो वो क्या होता है क्विकली स्प्रेड हो जाता है, लोगों तक आसानी से पहुँच जाता है। तो डिजिटल बुक्स अवेलेबल है। बहुत सारी मैगजीन्स तो ऐसी हैं जो फिजिकल एग्जिस्ट ही नहीं करती हैं, उनका सिर्फ ऑनलाइन एडिशन आता है और बहुत सारे लोग ऑनलाइन एडिशन में ख़रीदते हैं, उसको पढ़ते हैं रेगुलर बेसिस पे। तो हार्ड कॉपी प्रिंटिंग करने से पेपर कॉस्ट बढ़ती है, यहाँ आपकी कॉस्ट कम हो जाती है। डिज़ाइनिंग की बात करें तो डिज़ाइनिंग काफ़ी सस्ती हो जाती है। आप यहाँ पे वेरिएट वाइब्रेंट कलर यूज़ कर सकते हैं और यहाँ काफ़ी अट्रैक्टिव लुक में अपनी बुक को डिज़ाइन कर सकते हैं और काफ़ी कम टाइम में कर सकते हैं। यहाँ पे आजकल फ्लिप बुक काफ़ी पॉपुलर है। आप फ्लिप बुक में डिज़ाइन कर सकते हैं, अपने पीडीएफ्स को यहाँ पे सॉफ्ट कॉपी बना सकते हैं और उसको क्रॉस प्लेटफॉर्म पे शेयर कर सकते हैं। आपको चाहे वो जीमेल पे भेजना हो, आपको व्हाट्सएप पे भेजना हो, आपको गूगल ड्राइव पे रखना हो, आप किसी वेबसाइट पे पब्लिश करना चाहते हो, ये सब कुछ बहुत आसान हो चुका है। आपके पास डिफरेंट डिज़ाइनिंग कवर्स होते हैं, डिफरेंट लेआउट्स अवेलेबल होते हैं, जो कि ईजी भी हैं और फ्लेक्सिबल भी हैं कि आप डिजिटल पब्लिशिंग को बहुत आसान बना दिया गया है IT की हेल्प से। किसी भी राइटर को बुक राइट करना और उसको रिलीज़ करना। उस पहले क्या होता था, अगर हमने एक बुक राइट कर ली तो पब्लिशर्स के चक्कर लगाने पड़ते थे। कोई पब्लिशर हमारी बुक पब्लिश करने के लिए तैयार नहीं हो रहा है या फिर ज़्यादा पैसे मांग रहा है। तो अब ये ऐसा नहीं है, अब आप डिजिटल अपनी बुक खुद ही रिलीज़ कर सकते हो, खुद राइट करो और खुद ही रिलीज़ कर सकते हो। आप अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे जाके, जैसे कि अमेज़ॉन है, फ्लिपकार्ट है, इन इन सभी वेबसाइट पे जाके अपनी बुक को खुद ही सेल भी कर सकते हैं। तो ये सब कुछ जो है आसान हो चुका है। IT ने पब्लिशिंग में आके काफ़ी कुछ चेंज कर दिया है।